नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में Trading With Rohan में। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने देखा है कि हमको swing trading में क्या करना चाहिए, कौन से फैक्टर्स इंपॉर्टेंट हैं swing trading के लिए। तो दोस्तों आज हम मैं आपको बताने वाला हूं how to select stock for swing trading. दोस्तों आज एक इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है इस वीडियो में, आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली swing trading किस तरह से की जाती है और stock selection क्यों किस तरह से होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हम आगे बढ़ते हैं और मैं ले चलता हूं आपको चार्टिंग डॉट कॉम पे। दोस्तों ये चार्टिंग डॉट कॉम पे आपको स्क्रीनर में आना है और यहाँ पे मैं आप सभी लोगों के लिए एक स्क्रीनर या यानी कि एक स्कैनर आपके लिए क्रिएट करने वाला हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे दिख रहा है stock passes below filter criteria in the cash segment. तो इससे कुछ भी चेंज नहीं करना है। दोस्तों आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करेगा आपके ट्रेडिंग के लिए, तो वीडियो को स्किप मत कीजिए। तो दोस्तों आगे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है हाई, यानी कि latest high is greater than और ग्रेटर देन लेटेस्ट हाई। तो अभी ये क्या है, तो यहाँ पे हम कर देंगे वन डे अगो, यानी कि आज latest high is greater than one day ago high, यानी कि कल के हाई से आज का हाई ज्यादा होना चाहिए। तो दोस्तों इससे क्या पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि कल स्टॉक ने कल के हाई को ऑलरेडी क्रॉस कर दिया है एंड वो अभी मोमेंटम में है। तो एक फैक्टर ये होता है कि हमने यहाँ पे डिसाइड कर लिया हमको कौन सा मोमेंटम देखना है, यहाँ पे कौन से मोमेंटम स्टॉक्स आ सकते हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि लेटेस्ट क्लोज, हमको यहाँ पे देखना है कि क्लोज क्या है। Latest close is greater than equal to latest close. तो अभी दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, लेटेस्ट क्लोज तो नहीं लेनी है, हमको यहाँ पे लेनी है वन आवर क्लोज, यानी कि पिछले एक घंटे का जो क्लोज है और अभी जो है वो उससे ज्यादा होना चाहिए, यानी कि हम लोग यहाँ पे माइनस वन करने वाले, यानी कि previous candle. So this one hour close is greater than the previous close, यानी कि स्टॉक एक घंटे में भी मोमेंटम में है एंड डेली में भी मोमेंटम है। और यहाँ पे आप एक वॉल्यूम पैरामीटर भी आप ऐड कर सकते हो, वॉल्यूम ग्रेटर देन, आप एक नंबर सिलेक्ट कर लीजिए, यानी कि आप लेट्स से सपोज आप पाँच लाख से ज़्यादा वाले स्टॉक्स देखना चाहते हैं जिनका वॉल्यूम पाँच लाख से ज़्यादा हो, या ऐसे स्टॉक जिनका वॉल्यूम एक लाख से ज़्यादा हो। तो इस तरह से आप यहाँ पे वॉल्यूम भी ऐड कर सकते हैं। एंड then हमको क्या करना है, रन स्कैन करना है। जैसे आप स्कैन रन करोगे, देखिए कुछ स्टॉक्स यहाँ पे ऑलरेडी आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं जो 10%, 8%, 5% अपसाइड पे हैं। तो ये सब स्टॉक्स ऑलरेडी हमारे रेडार में आ चुके हैं। अब हम इन स्टॉक्स में swing trading किस तरह से करेंगे, तो आने वाले नेक्स्ट वीडियो में मैं ज़रूर इन सब स्टॉक्स पे बताने वाला हूं कि हमको swing trading किस तरह से करनी है दोस्तों। तो इस वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिए। अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो दोस्तों सिर्फ एक सेकेंड लगेगा सब्सक्राइब करने, तो क्विकली सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching trading with Rohan. मिलते हैं नेक्स्ट लर्निंग सीरीज के वीडियो पे।